हेलो एवरीवन, आज आपके लिए मैं जो चैप्टर लेकर आई हूँ क्लास एट्थ की बुक हनी ड्यू से है, चैप्टर नंबर टू, और इस चैप्टर का नाम है द सुनामी। अब सुनामी आप देख सकते हैं सिर्फ उन्हीं एरियाज़ में कॉमन होती है जो कि सी के सराउंडिंग में होते हैं या नियर द सी कोस्ट होते हैं। और सुनामी जब भी आती है तो बहुत ज़्यादा नुकसान करती है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर डिस्ट्रक्शन करती है। तो इस चैप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं कि ऐसे कौन-कौन से एरिया हैं जहाँ पर सुनामी ने बहुत डिस्ट्रक्शन किया, बहुत सारे लोगों की जान गई। लेकिन इससे पहले कि चैप्टर की एक्सप्लेनेशन दें, आपको बताना चाहूँगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का पूरा स्ट्रक्चर क्या है। जैसे अगर आप इस पिक्चर में देख पाएँ तो ऊपर वाला हिस्सा जो है नॉर्थ अंडमान है, फिर मिडल आ जाता है और उसके बाद लोअर अंडमान आ जाता है। और साथ में आपने क्या लिखा है कि now read the sentences below, कुछ सेंटेंसेस गिवन है और उनको करेक्ट करके आपको लिखना है और इन सेंटेंसेस को भी आपने करेक्ट करना है। This is a part of your chapter. लेकिन यहाँ पर आप देखिए ये पोर्ट ब्लेयर की डिस्क्रिप्शन है, फिर अंडमान सी आ जाता है, फिर लिटिल अंडमान, और इधर आ जाओ तो इंडियन ओशन और कार निपो, निकोबार, निकोबार आइलैंड आ जाते हैं। दोनों एक दूसरे से ज़्यादा दूर नहीं है। लेकिन यहाँ पर ऐसा क्या हुआ कि जो हमें ये डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दी गई है वो हम देखेंगे इस चैप्टर की समरी में। अब सुनामी के बारे में हम जान लेते हैं। सुनामी जो है बहुत बड़ी वेव होती है, पावरफुल वेव होती है, caused by earthquakes under the sea. और ये किस वजह से आता है? क्योंकि जो समुद्र के नीचे जहाँ पर बहुत सारा पानी होता है वहाँ पर अर्थक्वेक आएगा। अर्थक्वेक होता है भूकंप। On 26 December 2004, a tsunami hit Thailand and parts of India, such as the Andaman and Nicobar Islands and the Tamil Nadu coast. So here are some stories of courage and survival. और यहाँ पर आपके सामने कुछ करेज की स्टोरी, कुछ सर्वाइवल की स्टोरी बताई गई है कि जो लोग उस सब चीज़ों को फेस कर चुके थे but somehow they were able to save their life. Did animals sense that a tsunami was coming? Some stories suggest yes कि ऐसा होगा कि जानवरों को शायद पहले ही पता लग जाता है कि ऐसा कुछ होने वाला है, इसलिए वो पहले ही अलर्ट हो जाते हैं। और देखो यहाँ पर डिस्ट्रक्शन की कुछ एक तस्वीरें दिखाई गई हैं कि कैसे बड़ी-बड़ी जो गाड़ियाँ भी हैं या और भी चीज़ें हैं वो पानी में बह जाती हैं, इतनी पावरफुल वेव्स होती हैं। तो आप सोचिए कि ह्यूमन बींग्स तो कैसे सर्वाइव करते होंगे। बट अगर किसी का सर्वाइवल होता भी है तो समझिए वो बहुत लकी हैं अगर वो सर्वाइव उन्होंने किया होगा तो। तो ये स्टोरीज कहाँ से हैं? From the Andaman and Nicobar archipelago. तो इस वर्ड का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होगा? A group of many islands, archipelago. So Ignatius was the manager, ये नाम है किसी का जो मैनेजर था of a cooperative society in Kashal. उसकी वाइफ उसको जगाती है सुबह छः बजे because she felt an earthquake, क्योंकि उसकी वाइफ को महसूस हुआ कि कोई अर्थक्वेक आया है, भूकंप आया है। तो Ignatius carefully took his television set off its table and put it down on the ground so that it would not fall and break. क्योंकि उन्होंने पहले आपने देखा होगा जो टीवी होते थे बड़े-बड़े होते थे और वो, अ, किसी टेबल पर रखे जाते थे।
तो इसलिए उस, उनको लगा कि शायद अगर ऐसा कुछ है तो क्यों ना मैं टीवी सेट को उठा के नीचे रख दूँ, कहीं गिर के टूट ना जाए। तो then the family rushed out of the house और तब पूरा का पूरा परिवार घर से बाहर आ जाता है। So when the tremors stopped अब ट्रीमोर्स क्या होते हैं? जो शेकिंग हो रही थी अर्थ की, जो हल्की हल्की भूकंप की वजह से शेक कर रही थी अर्थ, वो थोड़ी सी रुकती है। तो they saw the sea rising उन्होंने देखा एकदम से सी जो है राइज कर रहा है in the chaos and confusion उस कंफ्यूजन में, उस डर में two of his children caught hold of the hands of their mother's father तो दो बच्चों ने तो मदर के फादर के हाथ पकड़ लिए, उनके बच्चों ने एंड मदर्स ब्रदर और मदर के भाई ने। तो यहाँ पर अगर सिंपल वर्ड्स में बोले तो उन्होंने किन के हाथ पकड़े थे? अपने नाना के और मामा के, और फिर किस डायरेक्शन में जाना स्टार्ट किया? अपोजिट डायरेक्शन में। So he never saw them again और उसके बाद उसने उनको कभी भी नहीं देखा। His wife was also swept away उसकी पत्नी भी जो है कहीं पानी में बह गई होगी। And only the three other children who came with him were saved जो तीन बच्चे उनके साथ आए थे वो बच गए, बाकी किसी का कुछ पता ही नहीं चला। अब ये नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में बताया गया कि जो संजीव है, एक पुलिसमैन था सर्विंग इन द कचल और Katchal island of the Nicobar group of islands ये कम, बहुत सारे आइलैंड्स का ग्रुप है that's why it has been called as archipelago so he somehow manage to save himself his wife and his baby daughter from the waves किसी तरह उसने अपने आप को बचाया, अपनी वाइफ और अपनी बेबी डॉटर को भी बचा लिया वेव से। But then he heard cries for help from the wife of John तब उसने जॉन की वाइफ की चीखें सुनी, जो कि गेस्ट हाउस कुक था। तो Sanjeev jumped into the water to rescue her but they were both swept away तो संजीव ने जैसी जंप लगाई पानी में तो वो दोनों के दोनों पानी में बह गए। So thirteen year old मेघना was swept away along with her parents and 77 other people. तो अगर पूरी डिस्क्रिप्शन देखें तो 77 दूसरे लोग भी पानी में बह गए थे। She spent two days floating in the sea उसने दो दिन लगातार सी में फ्लोट करते हुए बिताए। फ्लोट भी किस पे किया होगा? Hold on to a wooden door float करना क्या होता है? जब आप किसी चीज़ का सहारा लेके, जैसे उसने वुड का एक डोर जो है वो पकड़ लिया होगा और उसी के ऊपर तैरती रही वो। So eleven times she saw relief helicopters ग्यारह बार उसने रिलीफ हेलीकॉप्टर को देखा अपने सिर के ऊपर but they did not see her लेकिन वो नहीं उसे देख पाए। She was brought to the shore by a wave लेकिन लहरों ने उसको किनारे पर ला के रख दिया and was found walking on the sea shore in a daze और फिर उसको देखा गया सी शोर पे, यानी समुद्र के किनारे पर घबराई हुई थी बहुत। तो डेज का मतलब होता है बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी वो। So Almas Javed was ten years old ये दस साल का जो भी है बेटी है, बच्चा है। So she was a student of Carmel Convent in Port Blair where her father had a petrol pump जहाँ पर उसके फादर का पेट्रोल पंप था। तो ये कहानी जो है वो आप देख सकते हैं, बहुत सारे कैरेक्टर्स इसमें मेंशन किए गए हैं। और अगर उनकी बात करें जो अलमास जावेद की मदर की तो Rahila's home was in the Nancowry island ये दूसरा आइलैंड है। The family had gone there to celebrate Christmas और सारा का सारा परिवार वहाँ पर गया हुआ था क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए। लेकिन जब शेकिंग होती है when the tremors came early in the morning the family was sleeping पूरा परिवार सोया हुआ था। Almas father saw the sea water recede उन्होंने देखा पानी का लेवल जो है वो थोड़ा सा नीचे हो गया है, पीछे की तरफ चला गया है। ऐसा क्या हुआ ही समझ नहीं पाए, लेकिन फिर भी he understood that the water would come rushing back with great force और उनको ये भी पता लग गया कि अब अगर एक बार पानी अगर पीछे की तरफ गया तो वापस आएगा बहुत पावर के साथ। He woke everyone up and try to rush them to the safer place और उसने फिर सबको बोला कि आप सब के सब जो है सेफर प्लेस पे चले जाइए, सुरक्षित जगह पे चले जाइए। As they ran, her grandfather was hit on the head by something and he fell down. जो जैसे वो भागे थे, जो उसके जो ग्रैंडफादर हैं उनके सिर पे कुछ लगा होगा और वो गिर जाते हैं। Her father rush to help him और उसके फादर उसको अपने अपने फादर को बचाने के लिए यानी ग्रैंडफादर को बचाने के लिए दौड़ते हैं। Then came the first giant wave that swept both of them away. इसका मतलब है दोनों ही वो यानी उसके फादर भी अलमास जावेद के और ग्रैंडफादर भी पानी में बह जाते हैं। So Almas mother and aunts stood clinging to the leaves of a coconut tree. वो कोकोनट ट्री के जो पत्ते होते हैं उनको चिपक के वो खड़ी हुई थी। So calling out to her, उसको बुला रहे थे बार बार। A wave uprooted the tree, लेकिन वेव ने उस पेड़ को उखाड़ दिया and the two were washed away और वो भी पानी में बह गए। So Almas saw a log of wood floating, उसने एक लकड़ी का टुकड़ा देखा फ्लोट करते हुए। She climbed on it और उसके ऊपर वो चढ़ जाती है। Then she fainted, उसके बाद वो बेहोश हो जाती है। When she woke up she was in a hospital in Kamorta. तो यहाँ पर देखिए जब उसको होश आता है तो वो एक हॉस्पिटल में थी कमोर्ता में। From there she was brought to Port Blair, वहाँ से उसको पोर्ट ब्लेयर लाया गया। The little girl does not want to talk about the incident with anyone, she still traumatized. यानी वो लड़की इतना ज़्यादा डर चुकी है, डिस्ट्रेस हो चुकी है कि वो किसी से इस बारे में बात भी नहीं करना चाहती। तो ये तो हमने देखा part one of the story जिसमें अंडमान निकोबार आइलैंड पे कैसे सुनामी ने तबाही या नुकसान किया, लोगों को बहुत ज़्यादा जो है डिस्ट्रक्शन किया लोगों का।
अब सेकंड पार्ट में बताया गया है इस लड़की के बारे में जो कि टिली स्मिथ कह सकते हैं, एक ब्रिटिश स्कूल गर्ल है। She was able to save many lives when the tsunami struck Phuket beach in Thailand. तो जब सुनामी ने थाईलैंड में फुकेट बीच पर तबाही मचाई, उस टाइम इस लड़की ने बहुत सारे लोगों की लाइफ सेव की। वो कैसे? Though she वो she has won a number of awards, her parents have not allowed their daughter to be interviewed on television and made him in fact and made into a heroine. तो चाहे इस लड़की ने बहुत सारे अवार्ड जीते हैं, लेकिन वो उसके जो पेरेंट्स हैं वो नहीं चाहते कि इसका कभी इंटरव्यू लिया जाए और ये टेलीविज़न स्क्रीन पर आए लोगों के सामने। So why do you think they took that decision? ऐसा क्या रीज़न रहा होगा कि जिसकी वजह से उसके पेरेंट्स ने डिसीजन लिया होगा? तो now here is a story from Thailand. अब ये सेकंड स्टोरी थाईलैंड से है। The Smith family from south east England were celebrating Christmas at a beach resort in southern Thailand and Tilly Smith was a ten year old school girl. उस टाइम ये दस साल की एक स्कूल गर्ल थी और इसके पेरेंट्स जो कि साउथ ईस्ट इंग्लैंड से हैं वो सेलिब्रेट कर रहे थे क्रिसमस एक बीच रिजॉर्ट पर सदर्न थाईलैंड में। And her sister was seven years old. इसकी जो सिस्टर है वो सेवन ईयर ओल्ड थी, उसकी एज सिर्फ सात साल की थी। And their parents were Penny and Colin Smith. उसके पेरेंट्स का नाम पेनी एंड कॉलिन स्मिथ है। So it was twenty six December two thousand four और ये टाइम पीरियड है ट्वेंटी सिक्स दिसंबर टू थाउजेंड फोर का, जो deadly tsunami waves they were already on their way. तो उस टाइम जो है बहुत खतरनाक जो लहरें हैं वो अपने रास्ते पर थी, चल पड़ी थी। And they had been triggered by a massive earthquake off northern Sumatra earlier that morning. तो एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आया था अभी नॉर्थ पार्ट में सुमात्रा में अर्ली that morning, इसी सुबह को। तो the water was swelling and kept coming in. पानी जो है वो स्वेल कर रहा था और इधर अंदर की तरफ आ ही रहा था। तो पेनी स्मिथ रिमेंबर्ड, उसको कुछ ना कुछ याद आया। क्या याद आया? The beach was getting smaller and smaller, कि बीच जो है वो थोड़ा सा छोटा लग रहा था। ऐसा क्यों, क्या रीज़न हो रहा था? I didn't know what was happening for a moment. उसको लगा मुझे समझ में नहीं आ रहा ये क्यों हो रहा है, लेकिन जब उसने अपनी बुक्स में पढ़ा था तो उसको हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ याद आएगा। और तब उसको लगा कि शायद कुछ ना कुछ तो, मतलब सेंस करना क्या होता है, उसको लगा कुछ ना कुछ तो रॉन्ग है। Her mind kept going back to a geography lesson she had taken in England just two weeks before. उसने टू वीक्स पहले ही अभी एक ज्योग्राफी का लेसन लिया था इंग्लैंड में और she flew out to Thailand with her family. उसके बाद वो यहाँ पर आ जाती है थाईलैंड में अपनी फैमिली के साथ। तो Tilly saw the sea slowly rise. उसने देखा स्लो जो सी है वो अब राइज होना शुरू हो रहा है slowly and start to form, और ऐसा लग रहा है जैसे फूलने लग गया है, मतलब बबल एंड फॉर्म वर्लपूल्स। ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ होने वाला है।
अब फोम तो एक कॉमन वर्ड है, यानी जो आप झाग देखते होंगे, और बबल बनना यानी बुलबुले, और वर्लपूल्स यानी कुछ पानी का जो बवंडर गोल गोल सा होता है, घूमता है। तो she remember that she had seen this in class in a video of a tsunami that had hit the Hawaiian island in 1946। तब उसको याद आया कि तो एक वीडियो थी जो उनको क्लास में दिखाई गई थी सुनामी की, जो कि हवाइन आइलैंड में 1946 में आई थी। तो her geography teacher had shown her class the video, और पूरी क्लास को ये वीडियो दिखाई गई थी, and told them that tsunamis can be caused by earthquakes, volcanoes and landslides. तो ये तीन रीज़न हो सकते थे सुनामीज के जो कि उनको बताया गया था। अर्थक्वेक से भी आ सकती है, वोल्केनोज जब वो एरप्ट करते हैं तब भी आ सकती है, या लैंडस्लाइड से भी आ सकती है। तो Tilly started to scream at her family to get off the beach. तो टिली ने अपनी फैमिली को बताना शुरू किया कि आप भागो यहाँ से। She talked about an earthquake under the sea. उसने बोला कि सी के नीचे अर्थक्वेक आया है। She got more and more hysterical. तब वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और क्या बोलती है अपनी मदर को, मीन्स अपनी मदर पैनी को बोलती है, I didn't know what a tsunami was, कि मुझे नहीं पता कि सुनामी क्या होता है। बट सीइंग माई डॉटर, अब देखो कि उस लड़की की मदर ही जो है वो इतना ज़्यादा कंफ्यूज है, कहती कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मेरी बेटी इतनी हिस्टीरिकल यानी इतना डर क्यों गई है कुछ पास की बातें याद करके। तो ये वो कंडीशन होती है जब आप एकदम से चिल्लाते हैं, शाउट करते हैं, हंस भी सकते हैं, रोते भी हैं और एक एक्साइटमेंट अलग सी होती है। तो कहती मुझे नहीं समझ में आ रहा था कि सुनामी क्या है, ये पैनी की स्टेटमेंट है जो कि टिली की मदर है। But seeing my daughter so frightened I thought something serious must be going on. और लेकिन मैंने अपनी जब बेटी को देखा तो कुछ ना कुछ सीरियस तो हंड्रेड परसेंट होने वाला था। So Tilly's parents took her and her sister away from the beach to the swimming pool at the hotel. वो स्विमिंग पूल में ले जाते हैं होटल के। A number of other tourist also left the beach with them, और बहुत सारे टूरिस्ट ने भी बीच को छोड़ा, मीन्स वहीं से छोड़ के वो आ जाते हैं। Then it was as if the entire sea had come out after them, और ऐसा लगा कि जैसे पूरा का पूरा सी उनके पीछे ही आ गया हो। I was screaming run, और सब के सब चिल्ला रहे थे भागो भागो। The family took refuge in a third floor of the hotel. The building withstood the surge of three tsunami waves. तो तीन सुनामी वेव्स आती हैं तो तीनों से वो बिल्डिंग किसी तरह बची रही। If they had stayed on the beach, अगर वो बीच पर होते, they would not have been alive, तो फिर वो शायद कभी वो बच ही ना पाते। तो इसका मतलब इस इन सभी की लाइफ को बचाने का क्रेडिट किसको जाता है? Yes of course Tilly Smith को जाता है। तो the Smiths later met other tourist who had lost entire families. ये कुछ और टूरिस्ट को भी मिलते हैं जिनका पूरा का पूरा परिवार ही बह गया था। So thanks to Tilly and her geography lesson they had been forewarned, और इससे वो पहले ही अलर्ट हो गए। So Tilly went back to her school in England and told her classmates her terrifying tale, और अपने क्लासमेट्स को अपनी ये खतरनाक स्टोरियाँ जो है सुनाई उसने बाद में।
अब यहाँ पर आप एक पिक्चर देख सकते हैं, ये पार्ट थ्री है स्टोरी का, एक बच्चा उसके साथ उसका एक डॉग है। तो ये कहते हैं कि look carefully at the picture of the boy and his dog and try to describe the things that you see using just words and phrases. Either the teacher or one of the students can write down the words and phrases on the blackboard. So this picture can be used as a description और uh, something like uh, जिसका आपको कहा जाएगा कि आप इसको डिस्क्राइब करो। So this is how you can start calm blue sea ruined huts. यहाँ से स्टोरी भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। So before the giant waves slammed into the coast in India and Sri Lanka. अब आ जाते हैं, सबसे पहले हमने क्या देखा, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, उसके बाद हमने देखा थाईलैंड में। अब ये जो कहानी है वो इंडिया और श्रीलंका की है। जब wild and domestic animals seem to know what was about to happen, जो वाइल्ड जो जंगल के जानवर हैं और जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं उनको भी पता था कि शायद क्या होने वाला है। दे फ्लेड टू सेफ्टी, वो सेफ्टी वाली जगह पर चले जाते हैं। According to eye witnesses accounts, अगर कुछ लोगों के अकाउंट्स के यानी जिन्होंने जो डिटेल दी होगी इन सभी को देखा होगा ऐसा करते हुए, तो वो कहते हैं कि देखो elephants screamed and ran for higher ground, elephant चिल्लाते रहे और हायर ग्राउंड पे चले जाते हैं। Dogs refuse to go outdoors, तो जो डॉग्स हैं वो बाहर निकलने से डर रहे थे। फ्लेमिंगोज जो कि बर्ड हैं, they abandon their low lying breeding areas, उन्होंने अपने जो बहुत नीची जगह थी जहाँ पर ब्रीडिंग एरियाज थे उनके, उनको छोड़ के वो चले जाते हैं। और zoo animals rushed into their shelters, और जू एनिमल्स अपने शेल्टर्स में चले जाते हैं। And could not be enticed to come back out, और उनको कोई भी लालच बाहर नहीं निकाल सकता था। तो ऐसी क्या चीज़ थी कि सब के सब जानवर अलर्ट हो गए थे कि कुछ ना कुछ होने वाला है। अब जू एनिमल्स को भी देखो पता था, जू के एनिमल्स को कैसे पता लगा, तो कहीं ना कहीं जानवरों के अंदर ये सेंस होती होगी। So many people believe that animals possess a sixth sense and know when the earth is going to shake. कुछ लोगों का तो ये मानना है कि उनकी सिक्स सेंस होती है और उनको पता होता है कि कब अर्थ शेक करेगी। Some experts believe that animals more acute hearing helps them to hear और हील the earth's vibration. और कुछ लोगों का तो ये मानना है कि उनकी एनिमल्स की जो मोर एक्यूट हियरिंग होती है, यानी उनकी जो हियरिंग एबिलिटी होती है, उससे भी उनको अर्थ की वाइब्रेशन का पता लग जाता है, वो उसको सुन पाते हैं। They can sense an approaching disaster long before humans realise what's going on. उनको थोड़ा सा आइडिया हो जाता है डिजास्टर का काफ़ी टाइम पहले ही, इससे पहले कि इंसानों को इस बात का एहसास भी हो। So we cannot be sure whether animals have a sixth sense or not, but the fact is that the giant waves that rolled through the Indian Ocean killed more than one lakh fifty thousand people in a dozen countries. तो सोचो आप कि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लोग मारे गए इन ए डजन कंट्रीज का मतलब क्या होता है कि दर्जन के आसपास जो कंट्रीज़ हैं, दर्जन मीन्स मोर देन टेन, इलेवन भी हो सकती हैं, ट्वेल्व भी हो सकती है। So but not many animals have been reported dead. वो कहते हैं कि एनिमल्स के बारे में तो कोई ऐसी रिपोर्ट भी नहीं आई कि जानवर मारे गए हैं, लेकिन ह्यूमन बीइंग्स का तो था कि one lakh fifty thousand people तो ऑलमोस्ट मारे गए होंगे। सो अलोंग इंडियाज, uh, ये जो है आपका जगह है, uh, कुडालोर कोस्ट, यहाँ पे क्या हुआ, where thousands of people perished, यहाँ हजारों लोग मारे गए। Buffaloes, goats and dogs were found unharmed, लेकिन वहाँ पर बफलोज अनहार्म्ड थी, गोट्स यानी जो बकरी होती है या डॉग्स वो भी अनहार्म्ड थे। The Yala National Park in Sri Lanka is home to a variety of animals including elephants, leopards and 130 species of birds. तो वहाँ पर 130 स्पीशीज बर्ड्स के भी हैं। So 60 visitors were washed away from the, uh, Patanangala beach inside the park. अब सोचने वाली बात है, देखो श्रीलंका का जो, अ, ये वाला याला नेशनल पार्क है, यहाँ पर बड़े सारे जानवर हैं, एनिमल्स हैं, इंक्लूडिंग एलिफेंट्स, लेपर्ड्स और 130 स्पीशीज ऑफ बर्ड्स भी हैं। 60 विजिटर्स वहाँ से वॉश अवे हो गए, लहरों में बह जाते हैं, अ, जो, अ, पतंगनाला बीच में इनसाइड द पार्क, लेकिन जानवर बच गए। ऐसा कैसे? उनकी कोई डेड बॉडीज का केसेस क्या होती हैं, डेड बॉडी नहीं मिली, except for two water buffaloes, सिर्फ दो वाटर बफलोज की हम कह सकते हैं डेथ हुई होगी। About an hour before the tsunami hit, people at Yala National Park had observed 3 elephants running away from the Patanganala beach. अब देखो वो कहते हैं कि ये जो बच-, जो एलिफेंट हैं ये भागने शुरू हो गए थे, यानी जो, अ, पतंगाला बीच से इन्होंने भागना स्टार्ट कर दिया पहले ही, तो इनको कैसे कंफर्म हुआ, इनको कैसे हिंट लगा? तो कुछ ना कुछ इनके अंदर ऐसी सेंसेस होती होंगी। A Sri Lankan gentleman who lives on the coast near Galle said his two dogs would not go for their daily run on the beach. कहते हैं कि मेरे जो टू डॉग्स हैं वो, अ, डेली रन पे जाते होंगे बीच पे, लेकिन वो नहीं गए उस दिन। They are usually excited to go on this outing, he said, but on that day they refused to go and most probably saved his life. और क्या, क्या पता कि इसी वजह से उन्होंने जाना नहीं ठीक समझा डॉग्स ने, और मेरी भी लाइफ इसी वजह से बच गई हो शायद। So this was the whole story about this chapter the tsunami. So I hope so explanation आपको क्लियर हो चुकी होगी, और अगर आपको फिर भी किसी तरह का कोई डाउट रहता है तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर। और साथ में ये भी कहूँगा इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर देखिएगा, वहाँ पर आपको और भी वीडियोस के लिंक्स मिलेंगे और वो आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। So thank you very much and have very nice day.